Welcome to the channel Urban Bikers. मेरा नाम है विपुल। आज हम बात करेंगे कैफ़े रेसिंग सेगमेंट के बारे में। मैंने कुछ दो बाइक चूज़ किए, रॉयल एनफील्ड की interceptor 650 और दूसरा है रॉयल एनफील्ड की continental gt 650 के बारे में। एक्चुअली अर्ली सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ एरा में कैफ़े रेसिंग बहुत ही फेमस हुआ करती थी। तो आज के जन न्यू जनरेशन में भी ऐसी दो बाइक जो कंपनी ने लॉन्च की है वो है रॉयल एनफील्ड ने interceptor और continental gt 650। तो जानेंगे इस डिफरेंस के बारे में कि दोनों बाइक में क्या डिफरेंस है और कैसे सेगमेंट में ये कितनी रेंज में आती है, ये एक्स शोरूम प्राइस क्या है इसका। तो सबसे पहले हम बात करेंगे interceptor 650 के बारे में, जो टोटल इसका टू ड्यूल चैनल ABS आता है और ये है इसका कर्व वेट आएगा 202 kg, fuel tank 13.7 litres capacity के साथ में। टोटल विड्थ इसका 789 mm है। टोटल हाइट इसकी बात करेंगे तो हम 1165 mm है। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस और सिक्स सीट हाइट अगर हम बात करेंगे तो 804 mm है और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 174 mm है। इसका रियर टायर है जो 130 बाई 70 का इसका रियर टायर आता है और फ्रंट टायर जो आप बात करेंगे 100 बाई 790 का इसका फ्रंट टायर। ये सिक्स वेरिएंट में आता है, रैविशिंग रेड, ग्लिटर डस्ट जो कि एक ग्रे कलर में आता है, ऑरेंज क्रश करके एक है, सिल्वर स्पेक्टर, मार्क थ्री और बेकर एक्सप्रेस में। एक्चुअली ये 161 के एम पी एच इसकी टॉप स्पीड है, 20.5 के एम पी एच माइलेज जो कंपनी क्लेम करती है 25.5 किलोमीटर पर आवर पर लीटर के। इसका एक्स शोरूम प्राइस है 2.5 यानी दो लाख पचास हज़ार इसका एक्स शोरूम प्राइस है बाय रॉयल एनफील्ड। अब हम बात करेंगे रॉयल एनफील्ड की continental gt 650 के बारे में। इस ये भी डुअल चैनल ABS है। आप इसकी टोटल विड्थ देखेंगे तो 744 mm इसका विड्थ है और हाइट की बात करें तो 1024 mm का है। अगर इसकी सीट की बात करें तो 793 mm है और कर्व वेट की बात करें तो 198 kg है और इसका फ्यूल कैपेसिटी interceptor से थोड़ा कम है 12.5 लीटर्स। और इसका फाइव वेरिएंट आता है, black magic, mister clean, Ventura blue, doctor Mayhem और दूसरा है आइस क्वीन। इसकी अगर टॉप स्पीड की बात करें तो 161 के एम पी एच है। अगर कंपनी क्लेम करती है 25.5 के एम पी एल माइलेज। अगर दोनों बाइकों में हम जानेंगे तो interceptor 650 और continental gt 650 में सिर्फ डिफरेंस कुछ फ्यूल टैंक का आता है। अगर आप बात करेंगे तो दोनों का फ्यूल टैंक कैपेसिटी में ही सिर्फ चेंज आता है। अगर बाकी के बाकी सब सेम है। अगर continental GT के बारे में बात करें तो इसका रियर टायर 130 बाई सेवेंटी है और फ्रंट टायर आता है 100 बाई 90। और अगर continental GT का ग्राउंड क्लियरेंस जानेंगे तो 174 mm, यानी interceptor और Continental GT both are same, just little bit difference is handle bar. Continental GT का थोड़ा स्पोर्टी लुक दिया हुआ है और अगर interceptor की बात करें तो हैंडल उसका रेज है, रेज हैंडल बार है, जो कि एक थोड़ा सा कंफर्टेबल आपको राइट पोजीशन देता है। अगर सीट की बात करें तो आप इसके अंदर कुछ कस्टमाइज़ कर सकते हो, अगर सिंगल सीट भी लगा सकते हो और ड्यूअल सीट भी आप उसको लगा सकते हो। अगर continental GT की बात करें तो इसका एक्स शोरूम प्राइस है 2.65, यानी टू लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड इसका एक्स शोरूम प्राइस है। Thank you for watching guys. Please do subscribe to the channel and press the bell icon for get notifications.